नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। जैसे कि RPSC School Lecturer के लिए हम पढ़ रहे हैं इंग्लिश Syllabus को, और इससे पहले जो हमने लिटरेरी फॉर्म की सारी वीडियो बना चुके हैं, सारे वीडियो रिकॉर्ड कर चुके हैं और आपके लिए उपस्थित भी करवा चुके हैं। आज की इस क्लास में हम शुरू करने वाले हैं फिगर ऑफ स्पीच। और फिगर ऑफ स्पीच जैसे ये आपको आठ दिख रहे हैं यहाँ सामने, ये जो आठ फिगर ऑफ स्पीच आपको दिख रहे हैं, ये आठ फिगर ऑफ स्पीच हमारे Syllabus में है। इन फिगर ऑफ स्पीच को अपन को पढ़ना है, ठीक है। ये फिगर ऑफ स्पीच कौन-कौन से हैं आपके सामने? आपके सामने है Simile, Metaphor, पर्सोनिफिकेशन, और इसके अलावा फर्स्ट पे तो अपने को पढ़ना है Simile, सेकंड है Metaphor, फिर पर्सोनिफिकेशन, आयरनी, हाइपरबली, ओनोमेटोपोइया, ऑक्सीमोरॉन और सिनेक्डिकी। ये फिगर ऑफ स्पीच हैं दोस्तों। ये आठ फिगर ऑफ स्पीच हमारे School Lecturer exam first grade के लिए इंग्लिश से जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके Syllabus में आएंगे। तो इन एक एक करके इन सब को अपन पढ़ेंगे शॉर्ट वीडियो के माध्यम से, और एक में जैसे फिगर ऑफ स्पीच जो हम पढ़ेंगे उसके विभिन्न प्रकार के example देंगे ताकि चीज़ें आपके लिए क्लियर हो जाएं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Simile को। Simile क्या होती है? In a simile comparison is made between two objects. Comparison होता है टू ऑब्जेक्ट्स के बीच में। In a simile comparison made between two objects of different kind. यहाँ पर इस चीज़ को फोकस करना है कि ये जो ऑब्जेक्ट होते हैं जिसमें आप तुलना कर रहे हो, ये डिफरेंट ऑब्जेक्ट होने चाहिए, डिफरेंट काइंड मतलब अलग-अलग प्रकार की कोई दो चीज़ें हों जिनके बीच में आप कंपैरिजन करते हैं। अलग-अलग प्रकार के सेम काइंड के होंगे तो वो Simile नहीं होगी, वो एक सिंपल कंपैरिजन कहलाता है। और which however one point is common, और दोनों चीज़ों के जिनके आप जो दो ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन कर रहे हो आप, वो सबसे पहली बात तो दो ऑब्जेक्ट होने चाहिए और वो डिफरेंट काइंड के होने चाहिए, अलग अलग, एक सजीव एक निर्जीव ऐसे हो सकता है, है ना। दो ऑब्जेक्ट होने चाहिए, डिफरेंट काइंड के होने चाहिए, लेकिन उनमें वन पॉइंट कॉमन होना चाहिए, कोई एक चीज़ कॉमन होनी चाहिए। तो Simile में क्या होगा, टू ऑब्जेक्ट्स होंगे, एक बात तो ये याद रखनी है, डिफरेंट काइंड के होने चाहिए और उनमें एक पॉइंट कॉमन होगा। अगर आप डिफरेंट काइंड के ये वाले ऑप्शन इस चीज़ को फॉलो नहीं कर रहे हो, डिफरेंट काइंड के नहीं होते हैं, मान लो सेम काइंड के होते हैं, तो दोस्तों उसको हम Simile नहीं कहेंगे, वो एक सिंपल कंपैरिजन होगा। तो Simile में ये पहली शर्त है कि दो ऑब्जेक्ट हों, वो भी दोनों डिफरेंट काइंड के होने चाहिए और उनमें एक पॉइंट कॉमन होना चाहिए।
और फिर नेक्स्ट लाइन है कि the simile is usually introduce by such words as like, as और सो। इन शब्दों से कंपैरिजन होता है, एज से, लाइक से या सो से। Comparison between objects of the same kind is not simile. जैसा कि हम ऊपर बात कर चुके हैं कि एक ही प्रकार के चीज़ों की जब आप तुलना करते हो ये Simile नहीं होगा, इसको हम Simile नहीं मानेंगे। Simile के लिए कंपलसरी है कि दोनों डिफरेंट काइंड के ऑब्जेक्ट होने चाहिए, अलग-अलग प्रकार के ऑब्जेक्ट होने चाहिए। जैसे देखो यहाँ पर हमने कुछ कंपैरिजन को देखा है, जैसे हम कह रहे हैं he looks as cheerful as rose, वो इतना चीयरफुल दिखता है जैसे रोज़। तो हमने ही का कंपैरिजन किससे किया है, रोज़ से। तो ये दोनों डिफरेंट काइंड हैं, ही तो एक पर्सन है और रोज़ एक थिंग है, और हमने कंपैरिजन किससे किया है, एज से। तो एज का होना भी ज़रूरी है या लाइक का होना ज़रूरी है, इसलिए हम यहाँ पर देख रहे हैं एज या लाइक से दो चीज़ों का हम कंपैरिजन कर रहे हैं, ही का और रोज़ का। एक तो ही पर्सन है और रोज़ थिंग है, तो यहाँ पर हम कह रहे थे ना कि दोनों डिफरेंट काइंड के होने चाहिए, तो यहाँ पर दोनों ऑब्जेक्ट जो है टू ऑब्जेक्ट हैं, यहाँ पर देख लो ही और रोज़ दो ऑब्जेक्ट है और दोनों डिफरेंट काइंड के हैं, तो ये और यहाँ पर एज भी आ रहा है, तो ये Simile है। इसी तरह हम कहते हैं कर्सिज आर लाइक चिकन्स, हम कर्सिज का कंपैरिजन कर रहे हैं चिकन से, तो यहाँ बीच में आ रहा है लाइक, तो दोनों डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं, तो ये दोस्तों Simile है। He roared like a lion, तो यहाँ पर ही और लॉयन के बीच में कंपैरिजन है और लाइक से कंपैरिजन है और दोनों डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं, तो यहाँ पर भी Simile है। Lata sings like a nightingale, Lata जो है कोयल की तरह गाती हैं, तो लता और नाइटिंगल का कंपैरिजन है, डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं और लाइक से ये कंपैरिजन हो रहा है, तो दोस्तों ये भी Simile है। He looks like a innocent flower, तो ही का कंपैरिजन हम किससे कर रहे हैं, फ्लावर से कर रहे हैं और लाइक से जोड़कर कर रहे हैं, तो यहाँ पर डिफरेंट ऑब्जेक्ट है ही और फ्लावर, तो ये भी Simile है। इसी तरह the water is clear as crystal, water का कंपैरिजन हम किससे कर रहे हैं, क्रिस्टल से कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी डिफरेंट ऑब्जेक्ट है, तो ये कंपैरिजन है, और सॉरी ये Simile है। He is cool as cucumber, और वह उसका ही का कंपैरिजन हम कुकुम्बर से कर रहे हैं, कुकुम्बर खीरे को बोलते हैं, वो इतना कूल है जितना खीरा, तो यहाँ पर दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है, तो दोस्तों यहाँ पर भी Simile है। तो Simile में अपने को कुछ बातों का ध्यान रखना है, एक बार अपन इसका कंक्लूजन निष्कर्ष निकाल लेते हैं। पहली बात तो Simile में ऑब्जेक्ट कितने होने चाहिए, दो ऑब्जेक्ट्स होने चाहिए। दूसरी बात ये होनी चाहिए कि ये जो ऑब्जेक्ट आप ले रहे हो ये दोनों डिफरेंट काइंड के होने चाहिए, मतलब अलग-अलग चीज़ें होनी चाहिए। और तीसरी बात, इसमें कंपैरिजन जो होता है वो एज या लाइक से कंपैरिजन होता है। ये तीन बातें अगर आपने याद रखी हैं तो ये Simile है। अगर डिफरेंट काइंड के ऑब्जेक्ट नहीं है, सेम ही काइंड के ऑब्जेक्ट है, तो फिर हम उसको Simile नहीं कहते, हम उसको सिंपल कंपैरिजन कहते हैं। जैसे मान लो कि मैं ऐसे कहता हूँ he sings, he sings like Like Kumar Sanu, like Kumar Sanu, वो कुमार शानू की तरह गाता है। तो यहाँ पर डिफरेंट ऑब्जेक्ट नहीं है, ही और कुमार शानू दोनों ही जो है लिविंग है, दोनों ही जो है सजीव हैं। तो ये कंपैरिजन, ये Simile नहीं है, ये एक सिंपल कंपैरिजन माना जाएगा। Simile में दोनों ऑब्जेक्ट डिफरेंट काइंड के होने चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए लता का हमने कंपैरिजन किया है किससे, नाइटिंगल से। Lata sings like a nightingale, तो ये कंपैरिजन है, ये सॉरी Simile है, और यहाँ पर डिफरेंट ऑब्जेक्ट है इसलिए Simile है। But he sings like a Kumar Sanu, तो यहाँ पर दोनों जो है व्यक्ति हैं, तो इस टाइप का कंपैरिजन Simile नहीं कहलाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम सिंपल कंपैरिजन बोलते हैं। तो आज की इस क्लास में हमने Simile को जाना है। अगली क्लास में हम Metaphor, पर्सोनिफिकेशन, आयरनी, हाइपरबोली, इन सबको एक एक करके शॉर्ट वीडियो के माध्यम से क्लियर करेंगे। और ये आपके स्कूल लेक्चरर के लिए भी उपयोगी है, आपके सेकंड ग्रेड के लिए भी उपयोगी है, अगर आप इंग्लिश के टीचर बनना चाहते हैं, और ये रीट में भी बहुत उपयोगी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।